दोस्तों आज हम एक्सप्लेन करने वाले हैं हाल ही में आई वेब सीरीज lakhan leela bhargav के आगे के सातवें, आठवें और नौवें एपिसोड को। इससे पहले के एपिसोड आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप वीडियो को भी लाइक कर दीजिए। आप चलिए बिना समय गवाए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों एपिसोड सेवन की शुरुआत में मोहन सांडल्य के घर में उसका साला अनुराग आता है, जो कि एक पॉलिटिकल बैकग्राउंड से है। वह अपने जीजा मोहन सांडल्य को उसके नए होटल की ओपनिंग के लिए चीफ गेस्ट के रूप में इनवाइट करता है, पर मोहन सांडल्य बोलता है कि होटल ओपनिंग के दिन उसकी जरूरी मीटिंग है, वह नहीं आ सकता, और वह ऐसा बोलकर वहां से चला जाता है। अब कोर्ट में लखन को वाहिद चाचा मिलते हैं, जिन्हें एक नोटिस आया था कि उनका भाई रजाक जुबैदा गारमेंट्स का नाम चेंज कर रहा है, जिसकी वजह से उनका नाम और ब्रांड खत्म हो जाएगा और उनके सारे कस्टमर चले जाएंगे। तब लखन बोलता है कि आप नाम की चिंता मत करो, वह देख लेगा, और लखन चाचा का केस ले लेता है। उसके बाद लखन और उसके दोस्त रजाक उस्मान अंसारी की दुकान पर भेष बदल कर जाते हैं, जहां वह रजाक से मिलकर उनकी बेगम जान के लिए लेटेस्ट कपड़े दिखाने के लिए कहते हैं। तब रजाक लखन को उसके बेटे मुस्तफा के पास ले जाता है, जो कि अपने कारीगरों पे गुस्सा कर रहा था, और फिर वह अपने पापा के कहने पर लखन को कपड़े दिखाने लगता है। लखन अब रजाक के बारे में सब कुछ पता लगा लेता है। अगले सीन में लखन अब वाहिद चाचा के घर में जाकर बताता है कि उनका भाई कोई इटालियन ब्रांड से कोलैब करके अपना बिजनेस बड़ा कर रहा है, जिसके बाद वह जुबेदा गारमेंट का नाम चेंज करके जुबेदा इंटरनेशनल के नाम से कपड़े बेचेगा। अब वाहिद चाचा लखन को उसकी जबरदस्ती फीस देते हैं और लखन वहाँ से जाते हुए वाहिद की बूढ़ी माँ के हाथों में कुछ कागज देखता है और वहाँ से चला जाता है। अगले सीन में नीरज सांडल्य और साक्षी को दिखाते हैं। साक्षी अब अपना पहला केस जीत गई होती है। तब वहाँ पर मेनका आकर नीरज को बोलती है कि उनके पास अब एक केस आया है जिसका अपोजिट Lawyer lakhan leela bhargav है। नीरज मेनका को बोलता है कि तुम केस के लिए तैयार हो। मेनका बोलती है कि मैं लखन को मिट्टी में मिला दूंगी। अब लखन के कैफे में मुलायम लखन से बात कर रहा था कि उसकी शादी के लिए लड़की नहीं मिल रही है, जिसका लखन काफी मजाक उड़ा रहा होता है। तब वहाँ पर एक लड़की मुलायम से मिलने आती है, जो कि उसके पापा ने रिश्ते के लिए भेजी थी। अब साक्षी लीला के कैफे के बाहर आती है और लखन की माँ से टकरा जाती है। लखन की माँ उसे कैफे के अंदर आने के लिए कहती है। इधर लखन कैफे में अपने दोस्त मुलायम की लड़की से काफी अच्छे से बात करवा देता है। जैसे वह बाहर साक्षी को देखता है, लखन बाहर आता है। तब साक्षी लखन से उसकी माँ को बुरा भला कहने के लिए माफी मांगती है, पर लखन साक्षी को चुपचाप वहां से जाने के लिए कहता है, क्योंकि वह साक्षी से अभी तक नाराज था। अब कोर्ट में मेनका रजाक उस्मान अंसारी की तरफ से बोलती है कि ये तो ओपन एंड शट केस है, क्योंकि रजाक ने जुबेदा गारमेंट्स को चलाया है तो उनको ही ये नाम मिलना चाहिए। मेनका फिर कोर्ट में रिलिंक्विशमेंट डीड देती है और बोलती है कि वाहिद को ट्रेडमार्क के बदले पैसे मिल चुके हैं, तो उनका इस नाम पर कोई अधिकार है ही नहीं। जिसे सुनकर लखन चौंक जाता है, क्योंकि उसे इस बात के बारे में पता ही नहीं था।
कि वाहिद चाचा को नाम के बदले पैसे मिले हैं। जिसके बाद मेनका वाहिद चाचा को कटघरे में बुलाती है और एग्रीमेंट्स के पेपर दिखाती है। वाहिद चाचा बोलते हैं कि उन्होंने ऐसे किसी भी एग्रीमेंट पर साइन नहीं किया है, लेकिन उन्हें उनके भाई ने पाँच लाख रुपए उनकी बेटी की शादी के लिए बोलकर दिए हैं। इसके बाद कोर्ट में मेनका का पॉइंट जज को वैलिड लगता है। लखन को अब वह केस अपने हाथ से जाता हुआ दिख रहा था और एपिसोड सेवन यहीं पर खत्म होता है। एपिसोड एट की शुरुआत में मेनका जज को केस का फैसला आज ही सुनाने के लिए कहती है, पर लखन अब अपनी बातों के जाल में जज और मेनका को फंसाकर बड़ी चालाकी से कोर्ट से अगली तारीख मांगता है। जज बोलते हैं कि वाहिद को अब पांच लाख रुपए वापस करने पड़ेंगे और ट्रेडमार्क इन्फ्रिंजमेंट के ऊपर पचास हजार रुपए कंपनसेशन के रूप में अलग से उनको देने पड़ेंगे और अगर वह आगे भी जुबेदा गारमेंट्स का नाम यूज करेंगे तो मंथली उनको एक लाख रुपए रजाक को देने पड़ेंगे। लखन के काफी कहने पर जज उसे पचास हजार रुपए मंथली कर देते हैं। इसके बाद जज दोनों पार्टी को आपसी सहमत से बाहर सेटलमेंट करने के लिए कहते हैं। वैसे देखा जाए तो कोर्ट में लगभग फैसला रजाक और मेनका के फेवर में आया था। अब उसके बाद लखन वाहिद चाचा के घर जाकर बात करता है। तब वाहिद चाचा लखन को उसकी फीस देने लगते हैं, पर लखन उन पैसों को उनकी बेटी की शादी के लिए दे देता है। वाहिद चाचा लखन को बोलते हैं कि उन्हें उनका नाम किसी भी हालत में चाहिए क्योंकि यह उनके पिताजी की आखिरी निशानी है। थोड़ी देर बाद बूढ़ी दादी के वहाँ पर कागज गिरते हैं। तब फैजा लखन को बताती है कि ये चिट्ठियाँ उसके दादा की हैं, जो कि दादी ने बड़े प्यार से संभाल के रखी है और वह किसी को भी इसे छूने नहीं देती। दादा के जाने के बाद दादी ने कुछ भी नहीं बोला। तब एकदम से मुलायम और डिंकी वहां आते हैं, जो बताते हैं कि उनके कैफे में कोई लखन के लिए गिफ्ट छोड़ आया है, जो कि एक लॉ की किताब निकलती है। इधर नीरज सांडल्य अब मेनका से खुश होकर सबके सामने उसे एक नेकलेस गिफ्ट करता है, क्योंकि वह लखन की कोर्ट में ऐसी हालत देखकर काफी खुश था। तब साक्षी नीरज से रजाक के पापा की विल के बारे में बोलती है, जो कि मिसिंग है। साक्षी को ये सब सही नहीं लग रहा था, पर नीरज उसकी बातों को इग्नोर कर देता है। फिर मेनका साक्षी को बोलती है कि वह किसी भी हाल में ये केस जीतना चाहती है, पर साक्षी को ये सब कानून के दायरे में नहीं लग रहा था। अब लखन एकदम से शांडिल्य की फर्म में आकर नीरज और मेनका की बेइज्जती कर कर मजाक उड़ाता है। तभी वहाँ पर मोहन शांडिल्य भी आ जाता है, जिसके बाद लखन बोलता है कि बहुत जल्द उसकी फर्म का नाम lakhan leela bhargav होगा और वह वहाँ से चला जाता है। अगले सीन में नीरज की बहन पर उसके पति की डोमेस्टिक वायलेंस को दिखाते हैं और फिर कोर्ट के बाहर अब साक्षी लखन को मिलकर उसे विल के बारे में बताती है और वहाँ से चली जाती है। इधर वाई चाचा की बेटी की सगाई होती है, जहाँ पर लखन और उसके दोस्त आए हुए थे। तब वहाँ पर साक्षी भी आती है, जिसे लखन नहीं बुलाया था। अब लखन और साक्षी के बीच में सारे गिले शिकवे खत्म हो गए थे और उनके बीच दोस्ती भी हो गई थी। लखन को देखकर ऐसा लग रहा था कि वह साक्षी पर अभी भी फिदा है। तब एकदम से वहां पर मेनका आती है, जो कि अपने किसी और इरादे से रजाक के साथ आई थी और रजाक को उसके भाई वाहिद ने बुलाया था। मेनका को वहां पर साक्षी दिखती है तो मेनका हैरान होती है। उसके बाद मेनका नीरज को फोन कर कर बोलती है कि उसने शायद साक्षी को वाहिद की बेटी की सगाई में देखा है। अब अगले सीन में लखन और टीपू रजाक की दुकान में जाकर उस्मान की विल ढूंढने लगते हैं और रात को वहीं पर बंद हो जाते हैं। अगली सुबह होते ही वह देखते हैं कि फैजा उसके चाचा के बेटे मुस्तफा से मिली हुई है और ट्रेडमार्क एग्रीमेंट में साइन भी उसी ने किए हैं, जिसके बदले में उसे पैसे मिल रहे हैं। फिर लखन और टीपू चुपके से मुस्तफा की आंखों से बचकर वहां से चले जाते हैं। इधर मोहन सांडल्य अपनी बेटी को उसके पति की हरकतों के लिए समझाता है। अब कोर्ट में लखन जज को विल देता है। इसे देखकर मेनका चौंक जाती है और जैसे ही लखन वह विल जज को दे रहा होता है, बातों बातों में मेनका के मुंह से असली विल के बारे में बात निकल जाती है, जिसके बाद जज मेनका को सबूत छुपाने के लिए उसके ऊपर पच्चीस हजार का फाइन लगाते हैं। पर मेनका बोलती है कि वह विल उसके पास भी नहीं है। जिसके बाद एपिसोड एट यहीं पर खत्म होता है। एपिसोड नाइन की शुरुआत में लखन फैजा के पास बैठकर उससे सब कुछ पूछता है कि उसने ये सब क्यों किया। तब फैजा बोलती है कि उसने ये सब पैसे और उसके परिवार के लिए किया है। उसके बाद लखन उसकी दादी की चिट्ठियां किसी भी हाल में देखने के लिए कहता है। इतने में वही चाचा वहां आते हैं और लखन वहां से चला जाता है। अगले सीन में अनुराग भैया अपने होटल की ओपनिंग करवाते हैं, जहां पर टीपू लखन और उसकी मां को लेकर आया था, क्योंकि अनुराग भैया और टीपू की जानकारी थी। तब वहां पर एकदम से मोहन सांडले आकर रिबन काटता है और उसकी सारी कामयाबी का क्रेडिट उसकी वाइफ को देता है। ये सब देखकर लखन को काफी गुस्सा आता है और फिर लखन और उसकी माँ वहाँ से चले जाते हैं। घर पहुँचने के बाद टीपू लखन और उसकी माँ से माफी मांगता है, पर लखन गुस्से में उसे वहाँ से जाने के लिए कह देता है। अब घर में लखन अपनी माँ से मोहन शांडिल्य के बारे में काफी बुरा भला कहता है, जिसके बाद लखन की उसकी माँ से बहस हो जाती है और लखन की माँ गुस्से में उसे चाटा लगा देती है, जिससे लखन वहाँ से चला जाता है। अगले दिन टीपू को अनुराग भैया जेल से निकलवाते हैं, क्योंकि टीपू ने अनुराग के होटल में गुस्से में जाकर तोड़फोड़ कर दी थी, क्योंकि अनुराग भैया ने मोहन शांडिल्य को बुलाया था, जो कि टीपू को पता ही नहीं था। और लखन की माँ टीपू की भी माँ जैसी है और उन्हें वहां आकर काफी बुरा फील हुआ। अब अनुराग भैया टीपू से माफी मांगकर एक लड़के को किडनैप करने के लिए कहते हैं और टीपू को विधायक बनाने का वादा भी करते हैं। इधर मुलायम के पापा उसे टीपू से दूर रहने के लिए कहते हैं और अमृता से मिलने के बारे में पूछते हैं। तब मुलायम बोलता है कि उसे लड़की पसंद है, शायद लड़की को भी वह पसंद आ गया है। अब इधर लखन अपनी माँ से कान पकड़कर रात के लिए माफी मांगता है। तब लखन से एक गुल्लक गिरने वाली होती है। लखन अपनी माँ से बोलता है कि आपने ये गुल्लक ऐसी जगह क्यों रखी कि वह तुरंत गिर जाए। तब लखन की माँ बोलती है कि हर जरूरी चीज को हमेशा अपने पास रखना चाहिए, जिससे कि लखन के दिमाग में कुछ सूझता है और वह मुस्कुराता है। अब अगले सीन में लखन कोर्ट में वाहिद और रजाक की माँ जुबेदा को बुलाता है, जो अपने पति के मरने के बाद से कुछ भी नहीं बोली थी। लखन वाहिद की माँ से बोलता है कि आपके दोनों बेटे जुबेदा गारमेंट के नाम के लिए लड़ने मरने को तैयार हैं, आपको ये देखकर कुछ भी फर्क नहीं पड़ता। जिसके बाद लखन कोर्ट में जुबेदा और उस्मान की लव स्टोरी बताता है कि उस्मान और जुबेदा एक मदरसे में मिले थे, इसके बाद इन दोनों में प्यार हो गया और उस्मान जी जुबेदा के लिए चिट्ठियां लिखा करते थे, जो कि उन्होंने आज भी संभाल के रखी हुई हैं। फिर थोड़े टाइम बाद उन दोनों की शादी हो गई और उस्मान जुबेदा से इतना प्यार करते थे कि उन्होंने अपनी दुकान का नाम अपनी वाइफ के नाम पर जुबेदा गारमेंट रखा है, जो कि उन दोनों के प्यार की निशानी है। और उसे अब उनके बच्चे उनके सामने नीलाम कर रहे हैं। पर वाहिद की माँ को ये सब देखकर कोई भी फर्क नहीं पड़ता और लखन अपनी बातों से किसी तरह से जुबेदा को उकसाने की कोशिश कर रहा था। तब लखन उस्मान के लिखे हुए लेटर्स को कोर्ट में जला देता है, जो कि उस्मान के प्यार की आखिरी निशानी थी। और इसके बाद जुबेदा इतने सालों बाद बोलने की कोशिश करती है और जलते हुए लेटर के पास जाकर रोने लगती है। माँ को रोता देखकर दोनों बेटे वाहिद और रजाक अपनी माँ के पास आते हैं और जुबेदा इतने सालों बाद फाइनली बोलती है कि उसका काफी दिल दुखता है उनके बेटे को ऐसा लड़ता हुआ देखकर। दोनों को ही जुबेदा गारमेंट्स का नाम चाहिए, लेकिन माँ की तो किसी को पड़ी ही नहीं है। जुबेदा के बेटे भी अपनी माँ को रोता हुआ देखकर उन्हें शांत कराते हैं। तब लखन बोलता है कि जो मैंने जलाए थे वह आपके पति के लेटर नहीं बल्कि खाली कागज थे। इसके बाद जुबेदा लखन को will they देती है जो कि उन्हीं लेटर में थी। फिर लखन बोलता है कि प्यार में देखो कितनी ताकत होती है। जो दो भाई माँ के नाम पर जुबेदा गारमेंट्स पर लड़ रहे थे वो अपनी माँ को रोता देखकर एक हो गए। ये सब बातें साक्षी वहाँ पर देख रही थी। तब रजाक का बेटा मुस्तफा वहाँ आकर अपने पापा को बोलता है कि अभी तक तुमने ये केस खत्म नहीं किया। तब रजाक अपने बेटे मुस्तफा पर चिल्लाकर बोलता है कि नहीं लड़ना मुझे कोई भी केस अपने भाई के खिलाफ, वह गलत था जो अपने बेटे की बात में आ गया। इसके बाद जुबेदा के दोनों बेटे अपनी माँ को वहाँ से ले जाते हैं और लखन आखिर में बाजी मार ही लेता है और टीपू और डिंकी लखन को उठा लेते हैं। अगले सीन में लखन साक्षी से कॉल पर बात करके thank you बोल रहा था। तभी साक्षी को एकदम से नीरज सांडले का कॉल आता है और वह साक्षी को उनकी फर्म से फायर कर देता है और यहीं पर नाइन एपिसोड भी खत्म होता है। दोस्तों आपको ये एपिसोड्स कैसे लगे कमेंट में जरूर बताना और अगला एक्सप्लेनेशन आपको कौन सी मूवी पर चाहिए वो भी हमें कमेंट में बताइएगा। बाकी अगर आपको समंथा और विजय देवरकोंडा की लेटेस्ट मूवी देखनी है तो ये वीडियो देख लीजिए।